दोस्तों, अगर आपको Jio Retailer बनना है, इसी के साथ साथ सिम एक्टिवेशन करके भी कमाई करना चाहते हैं तो बहुत आसान तरीका है। घर बैठे बिल्कुल फ्री में Jio Retailer बन सकते हैं और सिम एक्टिवेशन भी कर सकते हैं। क्योंकि मैं खुद तीन सालों से सिम एक्टिवेशन कर रहा हूं, जियो के अंदर रिटेलर हूं। आप देख सकते हैं मेरे पास जियो का सिम चालू करने के लिए एक डिवाइस भी है। मुझे पता है कौन सा सिम एक्टिवेशन करने के लिए कौन सी डिवाइस लगती है, एक सिम बेचने पर कितनी कमाई होती है, इसके अंदर अकाउंट बनाने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, कौन कौन सी प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ता है। तो तीन साल के एक्सपीरियंस के अंदर मैं आपको पाँच मिनट की वीडियो में कंप्लीट बता दूंगा। बस वीडियो दस सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा, अन्य आपको बहुत सारी जानकारी से महरूम रह जाएंगे। तो सबसे पहले रजिस्टर करने के लिए आपको दो एप्लीकेशन प्ले स्टोर से Download कर लेनी होती है। सबसे पहली application JioPos Lite app होती है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरी एप्लीकेशन होती है JioPos Plus, प्लस लिख देंगे लाइट काट के तो यहाँ पर प्लस एप्लीकेशन आ जाती है, ये वाली Download कर लीजिएगा। इस एप्लीकेशन का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन ये बाद में कीजिएगा। पहले जो मैंने एप्लीकेशन बताई आपको JioPos Lite, उस एप्लीकेशन को Download कीजिएगा। Download करने के बाद इसमें हमें एक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस से गुजरना होता है, तो इसके लिए सबसे पहले ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने लॉगिन पेज आ जाएगा। लॉगिन पेज में आपको सबसे पहले एक अकाउंट क्रिएट करना है, तो यहाँ पर अकाउंट क्रिएट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक ऊपर ईमेल आईडी डालने का ऑप्शन आता है, उसके बाद एक जियो मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आता है। यहाँ पर आप अपना ईमेल एड्रेस सही से डालिएगा, क्योंकि ज़्यादातर रिटेलर ईमेल एड्रेस उल्टा सीधा डाल देते हैं और उल्टा सीधा डालने की वजह से उन्हें जो JioPos Plus की आईडी होती है वो नहीं मिलती है। जी हाँ, जो ये वाला ऐप है इसकी आईडी आपके ईमेल एड्रेस पर आती है जब ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पर ईमेल आईडी ज़रा देखभाल कर डालिएगा। उसके बाद यहाँ पर एक जियो मोबाइल नंबर डालिएगा। उसके बाद यहाँ से चूज पार्टनर टाइप के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आपको चार तरह के बैनर मिलेंगे, यानी कि चार तरीके के पार्टनर बैनर मिलेंगे। तो आपको यहाँ पर सिंपली ये वाला सेलेक्ट कर लेना है। इसी के अंदर ज़्यादातर नाइन्टी परसेंट रिटेलर रजिस्ट्रेशन करते हैं। अब रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके पास यहाँ पर ये ये डॉक्यूमेंट होने चाहिए। जी हाँ, आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक डिटेल, क्योंकि सिम एक्टिवेशन करने के लिए इन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालने के बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ डालेंगे। फिर उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जाता है अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करने का। तो यहाँ पर अगर आपके पास आधार कार्ड है और आधार कार्ड के अंदर आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो आपका इंस्टेंट रजिस्ट्रेशन हो जाता है, यानी कि दो मिनट के अंदर ही रजिस्ट्रेशन हो जाता है और दो मिनट दो मिनट के अंदर ही आपको आईडी पासवर्ड मिल जाता है। आधार कार्ड के अंदर अंदर अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो यहाँ पर इंस्टेंट एक्टिवेशन यानी कि इंस्टेंट रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे डिजी लॉकर अकाउंट में। डिजी लॉकर में अकाउंट बनाना बहुत आसान होता है। अगर आपने डिजी लॉकर के अंदर अकाउंट नहीं बनाया है तो यहाँ पर साइन अप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे, उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी के डालने के बाद एक एम एन एक एम पिन आपको बनाना होता है, तो वो उसके बनाने के बाद आपका अकाउंट सक्सेसफुली बन जाता है। यानी कि आधार कार्ड नंबर डालना है और साइन इन विद ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आधार कार्ड नंबर पर एक ओटीपी आएगा और ओटीपी डालने के बाद एम पिन डालने का ऑप्शन आएगा। वो एम पिन डालने के बाद आप आगे बढ़ेंगे।
यहाँ से अलाउ करेंगे, ये आपके आधार कार्ड के अंदर जो भी डिटेल होगी ऑटोमेटिकली फैच कर लेगा। उसके बाद आपको आपके आधार कार्ड की सारी डिटेल दिखाई जाएंगी, आपका एड्रेस वगैरह आप सही से मैच करेंगे। नीचे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके सामने Aadhaar card number automatic fill आ जाता है। उसके नीचे आपको पैन कार्ड नंबर डालना होता है। अगर आपके पास जीएसटी रजिस्ट्रेशन होया हुआ है तो यहाँ पर सेलेक्ट कर देंगे, इसे ऑप्शनल है रहने देंगे, टिक नहीं करेंगे। उसके बाद आपको रेफरल कोड डालने का ऑप्शन आता है। रेफरल कोड का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डालना चाहे तो डाल सकते हैं, छोड़ना चाहे तो छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर परमिशन अलाउ कर देंगे आपकी लोकेशन को, यानी कि वो कर लिया जाएगा फैच, जो भी आपके एरियाज़ की लोकेशन है यहाँ पर अलाउ करने के बाद फैच कर देंगे। यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, कंटिन्यू। दोबारा से एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी डालेंगे। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपका सक्सेसफुली साइन अप हो चुका है। उसके बाद डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आप दोबारा से यहाँ पर लॉगिन पेज पर आ जाएंगे, जहाँ पर आपको अपना एक जियो का वही वाला मोबाइल नंबर डालना है जिससे आपने अकाउंट बनाया है। यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे, एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी वेरीफाई करेंगे। उसके बाद आपको आप इस तरीके से JioPos Lite के अंदर लॉगिन हो जाएंगे। आप इसके बाद इसे एक्टिवेट करने के लिए आपको फर्स्ट टाइम इसमें लोड मनी करना होता है, तो बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, लोड मनी के ऑप्शन पे। उसके बाद फर्स्ट टाइम आपको मिनिमम एक हज़ार रुपये ऐड करने होते हैं, जिसपे आपको एक हज़ार रुपये ऐड करने पर चालीस रुपये की अर्निंग होती है, यानी कि चालीस रुपये का सीधा कैशबैक दिया जाता है। कैशबैक और अर्निंग से याद आया कि अगर आपको घर बैठे और भी अर्निंग करनी है तो मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको Grow एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, जिससे आप रेफर करके बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर कमाए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर सौ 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 करके मैंने बहुत सारे पैसे कमा रखे हैं। आपको इस एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इस एप्लीकेशन को Download कर लीजिए। इसमें एक अकाउंट क्रिएट कर लीजिएगा और अकाउंट क्रिएट करने के बाद आप जब जब भी आप इस एप्लीकेशन को अपने फ्रेंड को रेफ़र करेंगे, रेफ़र करने के बाद वो जब आपके रेफरल लिंक से Download करेगा तो आपको सौ रुपये मिलेंगे। और उसके बाद जब वो उसमें दो सौ रुपये का एड मनी करेगा या किसी तरीके का ट्रांजैक्शन करेगा तो आपको दो सौ रुपये और कैशबैक दिया जाएगा, यानी कि टोटल तीन सौ रुपये का कैशबैक आप एक आदमी से कमा सकते हैं, एक पर्सन से कमा सकते हैं। तो इस एप्लीकेशन को अगर Download करके अर्निंग करना चाहते हैं, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर Download कर लीजिएगा। बात करते हैं दोबारा से JioPos Lite ऐप की, तो यहाँ पर प्रोसीड के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको रिडायरेक्ट किया जाएगा पेमेंट पेज पर, जहां पर आप पेटीएम या किसी भी दूसरे प्लेटफॉर्म से यहां पर एड मनी कर लेंगे। और एड मनी करने के बाद इसमें सिम यानी कि ये कंप्लीट हो जाएगा। मैं एड मनी नहीं करूंगा। उसके बाद आपको यहां पर दोबारा से मैसेज बॉक्स में जाना है, क्योंकि मैसेज बॉक्स में मिलेगी आपको वो आईडी जो आप JioPos Plus के अंदर लॉगिन करेंगे। इस तरीके से आपको मैसेज आ जाएगा अकाउंट क्रिएट हो जाने के बाद, जिसमें आपको आपकी JioPos Plus की आईडी दिखाई जाएगी, साथ ही साथ उसका पासवर्ड दिया दिखाया जाएगा। तो वो आईडी आपको यहाँ पर यूज़ करनी है JioPos Plus के ऐप के अंदर। यानी कि मैंने जैसा कि बताया आपको JioPos Plus का ऐप आप प्ले स्टोर से जाकर Download कर लीजिएगा। जब Download हो जाएगा तो यहाँ पर ये वाली आईडी फिल कर दीजिएगा, जैसे कि मेरे आ, मेरे जो मैसेज के अंदर ये वाली आईडी आई थी और जो पासवर्ड आया था वो यहाँ पर मैं डाल दूंगा। लेकिन आपको फर्स्ट टाइम फॉरगेट पासवर्ड करना है तो फॉरगेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको वाली आईडी डालनी है, ऊपर वाली जो भी आई थी।
यहाँ पर वो आईडी डालेंगे। उसके बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड करने के लिए पूछेगा, तो आप सिंपली सेंड मनी के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर यहाँ पर वो ओटीपी डालेंगे, वैलिडेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर एक आपको एक पासवर्ड बना लेना है, स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड बना लेना है। जैसे कि आप यहाँ पर क्यू लिखेंगे, बड़ा सा ई लिखेंगे, उसके बाद एट the rate भी देंगे, उसके बाद यहाँ पर एक दो तीन चार भी डालेंगे, उसके बाद यहाँ पर कैपिटल में वर्ड डालेंगे, फिर स्मॉल कैपिटल में वर्ड डालेंगे। इस तरीके से आपको पासवर्ड बनाना है, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए। फिर उसके बाद सेम यही पासवर्ड यहाँ पर डालना है और चेंज पासवर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। वापस से आप जियो एप्लीकेशन की तरफ जाएंगे और यहाँ पर वो पासवर्ड डालकर इसे लॉगिन करेंगे। सक्सेसफुली लॉगिन हो जाने के बाद यहाँ पर थ्री डॉट लाइन कॉर्नर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके पास जियो डिजिटल केवाईसी का ऑप्शन आ रहा है और जियो आधार की केवाईसी का ऑप्शन आ रहा है, जिससे आप अब सिम एक्टिवेशन बहुत आसानी से कर पाएंगे। लेकिन इसके लिए आपको एक डिवाइस खरीदना होगा। तो अगर आपको डिवाइस खरीदना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जिस जिन डिवाइस में सिम एक्टिवेशन आसानी से हो जाते हैं और सस्ते डिवाइसेस होते हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप जाके खरीद लीजिएगा। खरीद लेने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की साइड में सेटिंग के में जाना है। यहाँ पर सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने आ जाता है रजिस्टर एजेंट फोटो। तो सिंपली इस पर टैप करके सबसे पहले अपना एक फोटो कैप्चर करेंगे। व्हाइट बैकग्राउंड आपका पीछे से होना चाहिए। उसके बाद आधार रीवेरिफिकेशन आपका ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन होता है, सिंपली इस पर टैप करेंगे, आधार रीवेरिफिकेशन करेंगे। उसके बाद रजिस्टर your mobile number का ऑप्शन होता है, इस पर सिंपली यहाँ पर रजिस्टर your mobile number के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। और चौथे नंबर पर आपको रजिस्टर your आधार, यानी कि आप अपना आधार कार्ड फिंगरप्रिंट से जब डिवाइस के अंदर काम करना चाहते हैं तो यहाँ पर वो आधार कार्ड नंबर रजिस्टर कर लेंगे। ओटीपी वगैरह से ये तीन चारों चीज़ें जब रजिस्टर हो जाएंगी तो आप सिम एक्टिवेशन बहुत आसानी से कर पाएंगे। और अगर आप इस एप्लीकेशन से रिचार्ज करना चाहें तो यहाँ पर आपके सामने जियो टॉपअप रिचार्ज का ऑप्शन आता है, सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे। आप जिसकी कंपनी यानी कि जिस मोबाइल नंबर का रिचार्ज करना चाहते हैं वो यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर ब्राउज प्लान के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से कोई से भी मोबाइल पर रिचार्ज कर देंगे। इस तरीके से आप JioPos Plus एप्लीकेशन को और जियो पॉस लाइट एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे। जो भी आप JioPos Lite app money के अंदर लोड मनी करेंगे वो आपको JioPos Plus add money के अंदर दिखाया जाएगा। तो इस तरीके से आप JioPos Plus की आईडी बना सकते हैं, जियो पॉस लाइट की भी आईडी बना जाए बना सकते हैं। वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। सिम एक्टिवेशन ये बहुत सारी वीडियो मैंने सिम एक्टिवेशन से रिलेटेड अपने चैनल पर ऑलरेडी डाल रखी है। सिम एक्टिवेशन की प्रोसेस देखना है तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा या वो वाली वीडियो देख लीजिएगा मेरे चैनल के अंदर जाकर। बस आज की वीडियो मुझे आपको यही बताना था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको मन में कोई सवाल रह गया हो, कुछ पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, जवाब पूरी देने की कोशिश करूंगा।